Hello and welcome in next nine news. मैं हूं आपकी होस्ट नैन्सी और आप सभी का मैं स्वागत करती हूं आज next9newsmake में, जहां पर आज हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं दबंग खान स्पेशल। हर कोई जानता है यहां पर हम बात करने वाले हैं आप सभी के भाईजान यानी कि सलमान खान, सुल्तान टाइगर कहलाए जाने वाले सलमान को लेकर। सलमान खान जहां पर उन्हें कोई पहचान की जरूरत नहीं है, फैंस उनके चाहने वाले उन्हें अलग-अलग नामों से जरूर पुकारते हैं। सलमान के लिए हर किसी का प्यार एक से ज्यादा बढ़ के है। कोई सलमान के लिए तमाम तरह की चीजें करता है तो वहीं कोई उनकी फिल्मों का इंतजार भी करता है। सलमान खान इन दिनों अपनी फिल्म भारत को लेकर काफी ज्यादा बिजी भी दिखाई दे रहे हैं, मगर इसी बीच सलमान की फिल्म यानी कि dabangg three को लेकर एक काफी बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल हर कोई जानता है कि dabangg फिल्म से जहां पर सलमान के करियर को बूस्ट मिला, तो वहीं यहां पर बूस्ट मिला है sonakshi sinha के करियर को भी। दरअसल सोनाक्षी ने dabangg से ही बॉलीवुड में कदम रखा था, जहां पर रज्जो के किरदार में सोनाक्षी को देखा गया था और वो फिल्म सुपर डुपर हिट साबित रही। इस फिल्म का गाना तेरे मस्त मस्त दो नैन हर किसी के मन में आज भी गुनगुनाता है। हर कोई इस गाने के बोल को अक्सर ही गाता हुआ भी दिखाई देता है। इस फिल्म की तरह जब dabangg टू आई तो उसमें भी सोनाक्षी का दमदार किरदार दिखाया गया। ऐसे में सोनाक्षी को लेकर dabangg three को लेकर एक ऐसी बड़ी खबर सामने आई है कि मानो फैंस को झटका लग सकता है। आखिरकार क्या खबर है, क्यों फैंस को झटका लगेगा, क्या कुछ नया होने वाला है, आप देखिए हमारे इस प्रोग्राम में। तो चले आपके इंतजार को खत्म करते हैं और दिखाते हैं ये खास रिपोर्ट।
बॉलीवुड के दबंग खान यानी कि सलमान खान, जो अक्सर ही खबरों का कारण बने रहते हैं। सलमान खान इन दिनों अपनी फिल्म भारत को लेकर काफी ज्यादा बिजी दिखाई दे रहे हैं। जी हां, सलमान खान की फिल्म भारत जो है, फैंस को भी इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार है। दरअसल इस फिल्म का जहां पहली फोटो सामने आई थी जिसमें उनके साथ कैटरीना कैफ को देखा गया था, वाकई ही उन तस्वीर को देखकर हर कोई अभी से ही फिल्म के लिए तमाम अपने सपनों को संजो भी रहा है। हर कोई देखना चाहता है कि जब ये फिल्म बड़े पर्दे पर आएगी तब क्या धमाल मचाएगी। इस फिल्म में खास बात ये है कि इस फिल्म में सलमान के साथ कैटरीना कैफ को देखा जाएगा। अक्सर ही फैंस चाहते हैं कि सलमान और कैटरीना की जोड़ी को देखा जाए। हर टाइम इन दोनों की जोड़ी बड़े पर्दे पर अपना जादू बिखेरते रहे। तो वहीं इस फिल्म में भी सलमान और कैटरीना की जोड़ी जबरदस्त केमिस्ट्री के साथ दिखाई देगी। ऐसे में बीते दिनों फिल्म ने आठ साल पूरे किए हैं। दस सितंबर को दो हज़ार दस में फिल्म dabangg आई थी, जहां पर salman khan की ये फिल्म dabangg जो है काफी शानदार रही। जब इस फिल्म का पहला पार्ट यानी कि dabangg सामने आया था तो इस फिल्म ने काफी ज्यादा लाइमलाइट भी बटोरी थी। तो ऐसे में इस फिल्म को जहां पर आठ साल पूरे हो चुके हैं, तो वहीं इस फिल्म ने न सिर्फ सलमान बल्कि सोनाक्षी के करियर को भी सातवें आसमान पे पहुंचाया है। जी हां, आपको बता दें कि सोनाक्षी इस फिल्म से लॉन्च की गई थी, जहां पर सोनाक्षी फिल्म dabangg में सलमान के साथ पहली बार बड़े पर्दे पर दिखाई दी थी। इस फिल्म में सोनाक्षी की एक्टिंग का हर कोई दीवाना रहा। आपको बता दें कि सलमान की ये फिल्म सौ करोड़ फिल्म क्लब में भी शामिल हुई थी। तो वहीं बीते दिनों आठ साल पूरे होने पर सलमान ने Twitter पर खुशी को जाहिर भी किया और हर किसी का शुक्रिया अदा भी किया। वहीं salman khan ने ये भी अनाउंस कर दिया है कि अब dabangg 3 जो है अगले साल रिलीज होगी। जहां पर dabangg आई, फिर dabangg का सेकंड पार्ट देखा गया, जिसमें भी सलमान और सोनाक्षी की जोड़ी को हर किसी ने सराहा। मानो जब इन दोनों को बड़े पर्दे पर एक्टिंग करते देखा जाता है तो हर कोई इनकी एक्टिंग में एकदम से खो जाता है। जिस अंदाज में सलमान और जिस अंदाज में सोनाक्षी रज्जो का किरदार निभाती आई है वो वाकई ही काफी ज्यादा तारीफ काबिल है। लेकिन अब हाल ही में dabangg 3 को लेकर, हीरोइन को लेकर एक खबर सामने आ रही है। दरअसल फिल्म से सोनाक्षी के फैंस इस बार खुश नहीं हो पाएंगे। खबरों का कहना है कि dabangg 3 में सोनाक्षी का रोल बेहद ही छोटा होने वाला है। जी हाँ, जिस तरह से dabangg सीरीज में अब तक देखा गया है कि रज्जो जो है salman khan के साथ पूरे रोल में दिखाई दी है, यानी कि जितना सलमान का रोल यहाँ पर dabangg में अब तक देखा गया उतना ही सोनाक्षी का भी रोल देखा जा रहा था। फैंस जो हैं सोनाक्षी को काफी ज्यादा पसंद भी कर रहे थे, मगर ऐसे में कहा जा रहा है कि dabangg 3 में सोनाक्षी का रोल बेहद ज्यादा छोटा होगा। फिल्म में सोनाक्षी का रोल जिस कदर छोटा दिखाया जाएगा, कहीं ना कहीं फैंस के लिए ये काफी बड़ा झटका भी है। जी हाँ, क्योंकि अब तक फैंस सोनाक्षी को सलमान के बराबर देखते आए हैं, मगर अब salman khan के मुताबिक सोनाक्षी का रोल कम होना यानी कि सलमान के रोल पर अब ज्यादा ध्यान दिया जाएगा। इसी के चलते सर पे सोनाक्षी के रोल की कटौती कर दी है। जी हाँ, आपको बता दें कि सलमान और उनकी रज्जो के साथ फिल्म में कितने देखने को मिलेंगे ये फिल्म आने के बाद ही पता चलेगा। साथ ही साथ खबरों के मुताबिक तो ये फिल्म पच्चीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को बड़े पर्दे पर दस्तक देगी, यानी कि क्रिसमस का मौका salman khan फैंस के लिए एक सेंटा बन के इस फिल्म को लेकर आने वाले हैं। खबरें तो ये भी कह रही हैं कि सलमान अगले साल ईद के मौके पर ईदी देंगे फैंस को फिल्म भारत की, और क्रिसमस के मौके पर सेंटा बन के फिल्म dabangg 3 लेकर आएंगे। आपको बता दें, कहा जा रहा है कि इस फिल्म की शूटिंग भी जल्द शुरू होने वाली है। इस बार फिल्म को प्रभु देवा डायरेक्ट करेंगे। जी हाँ, साथ ही साथ dabangg 3 शूटिंग गाजियाबाद के साथ साथ नोएडा भी की जाएगी। इसके अलावा फिल्म के कुछ हिस्से मुंबई में भी शूट होंगे। यानी कि कहीं ना कहीं ये काफी बड़ा झटका है फैंस के लिए, जहां पर फैंस उम्मीद लगाए बैठे थे कि जब dabangg 3 आएगी तो रज्जो का किरदार जो होगा हर बार की तरह इस बार काफी ज्यादा सलमान के मुताबिक स्ट्रॉन्ग दिखाया जाएगा, मगर ऐसे में ये देखा जाएगा कि इस फिल्म में रज्जो का किरदार कम होगा। हालांकि अब ये देखना होगा कि कितना कम सलमान के मुताबिक यहाँ पर सोनाक्षी को दिखाया जाता है।
सो वेल फ्रेंड्स, आपने देखा dabangg स्पेशल में जहां पर हम बात कर रहे हैं salman khan और सोनाक्षी को लेकर और उनकी फिल्म dabangg 3 को लेकर भी। दरअसल आपने देखा कि क्या कुछ नया आपको dabangg 3 में दिखेगा, मानो फैंस को क्यों झटका लगेगा ये भी आपने जान लिया। दरअसल dabangg और dabangg टू में आपने जहां पर सलमान की दमदार एक्टिंग देखी, तो वहीं आपने sonakshi sinha यानी कि रज्जो के किरदार में जो दिखाई दी वो भी बराबर के स्ट्रॉन्ग किरदार में दिखी। मगर अब मानो ऐसा लग रहा है कि dabangg 3 में sonakshi sinha का जो किरदार होगा वो काफी कम होगा। यकीनन फैंस ये सुन के काफी ज्यादा हैरान रह गए होंगे। दरअसल फैंस चाहते थे कि भाई इस फिल्म में भी सोनाक्षी दमदार किरदार में दिखे, क्योंकि अब तक देखा जा रहा है कि सोनाक्षी बेहतर एक्टिंग करती दिखाई दे रही हैं, मगर मानो dabangg 3 में अब जो जोर होगा, जो रोल ज्यादातर फोकस में होगा, वो salman khan का ही होगा। अब फिल्म में देखना होगा कि आखिरकार कितने शॉर्ट पीरियड के लिए sonakshi sinha इस फिल्म में दिखाई देंगी। आपको बता दें कि ये फिल्म क्रिसमस के मौके पर रिलीज होगी, यानी कि नेक्स्ट ईयर ये फिल्म क्रिसमस के मौके पर पच्चीस दिसंबर को बड़े पर्दे पर दस्तक देगी। salman khan ये फिल्म पच्चीस को लेकर आ रहे हैं, तो वहीं उससे पहले ईद के मौके पर salman khan की फिल्म भारत भी बड़े पर्दे पर दस्तक देगी। ऐसे में कहीं ना कहीं फैंस सुन के हैरान रह गए होंगे, शॉक्ड हो गए होंगे, मगर अब इंतजार है फिल्म की रिलीज का, जब ही पता लगेगा कि आखिरकार सोनाक्षी का जो किरदार है वो कितने टाइम का होगा। फिलहाल आज के इस प्रोग्राम में बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.
अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर, तो हमें संपर्क करें।